नमस्कार दोस्तों, मैं einen कर रही हूं आपका, आपके अपने चानल Indian Health Tips for You में हींग खाने के फायदों के बारे में तो आपने अक्सर सुना होगा, लेकिन क्या आप हींग से होने वाले नुक्सानों के बारे में जानते हैं? हींग खाने से आपके होटों में सूजन, पेट में गैस और अतिसार, सिर्दर्द और चक्कर जैसी समस्याएं सामने आ सकती है तो दोस्तों आज के इस पैकेज में हम आपको यही बताएंगे कि हींग खाने के क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं आप अक्सर अपने खाने का स्वात बढ़ाने के लिए हींग का इस्तमाल करते होंगे, इसके अलावा हींग कई परिशानियों में घरेलू इलाज बनकर भी आपको फायदा पहुचाती है लेकिन दोस्तों जहां एक चीज के कई फायदे होते हैं, वहीं उसके कई नुकसान भी हो सकते हैं तो चलिए बात करते हैं हींग से होने वाले नुकसानों के बारे में हींग का सिवन करने के बाद कुछ लोगों के होंटों में असामान्य सूजन आ सकती है होंट पहले से बड़े या फूले हुए लगने लगते हैं होंटों में जंजनाहट भी महसूस हो सकती है हींग का ये साइड इफेक्ट कुछ देर के बाद ही होता है और कुछ घंटों में अपने आप सामान्य भी हो जाता है लेकिन ऐसी स्थिती बनी रहे और सूजन चेहरे या गले तक फैल जाए तो प्रभावित व्यक्ति को तुरंट डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए हींग खाने से पेट में गयास या अतिसार भी हो सकता है हींग को घरेलू या हरबल उपचार के रूप में इस्तमाल करने पर इससे पेट संबंधी समस्याएं हो सकती है हींग के सेवन से कुछ रोगियों को पेट में गयास और अतिसाल जैसी परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है इसके अलावा कुछ लोगों को हींग के सेवन से पेट में जलन भी होने लगती है पेट में ज्यादा गयस और जलन होने से डकार और उपकाई की समस्या भी सामने आ सकती है इस समस्या से बचने के लिए एक आसान तरीका है हीन को हरबल उपचार के तहट खाने से पहले हलका भुलका स्नाक खा लीजिए कुछ लोगों को हीन के साइड इफेक्ट्स के रूप में स्किन राशिस यानि तवचा पर चकत्तों की समस्या भी हो सकती है स्किन राशिस होने पर प्रभावित व्यक्ती की तवचा लाल हो जाती है और इसमें खुजली की समस्या महसूस होने लगती है यदि ये समस्या थोड़ी देर के लिए रहे तो कोई बात नहीं लेकिन अगर तवचा पर सूर्जन आ जाए और दिक्कत बढ़ जाए तो डॉक्टर से तुरंट संपर्क करें हींग की ज्यादा मात्रा का सेवन करने से व्यक्ती के सर में भी बहुत दर्ध हो सकता है और चक्कर भी आ सकते हैं हींग के नाकारात्मक प्रभावों में होश में रहने की दिक्कत ध्यान ना लगा पाना जैसी समस्याय हो सकती है वैसे ये प्रभाव थोड़ी देर तक बने रहते हैं और कुछ देर देख भाल करने से ठीक हो जाते हैं हाई या लो ब्लड प्रेशर यानि हाइपोटेंशन या हाइपोटेंशन भी ऐसी स्थितियां है जिनका संबंध हींग के सेवन से है हींग का सेवन करने से ब्लड प्रेशर नियंतरण पर नाकारात्मक असर पड़ता है अगर आपको ब्लड प्रेशर की दिक्कत है तो हींग के सेवन से परहेस करें या फिर बहुत कम मातरा में इसका सेवन करें अगर आप pregnant है तो हींग का सेवन आपके लिए बहुत असुरक्षित है हींग के तासीर गर्म होती है इसलिए pregnancy में हींग खाने से मिस्कारेज होने का खत्रा रहता है अगर आप नवजात को अपना दूद पिलाती है तो भी आपके लिए हींग अच्छी नहीं है आपके दूद के जरिये हींग का असर बच्चे तक पहुँच सकता है और बच्चों के लिए हींग नुक्सान दायक होती है क्यूंकि इससे कुछ निश्जित खून संबंधित समस्याई हो सकती है अगर आपको कभी लक्वा माल चुका है या फिर एठन से जुड़ी गंभीर समस्या रह चुकी है तो हींग के सेवन से बचें इससे आपको दौरे पढ़ने का डर होता है इसके अलावा किसी भी तरह की सेंट्रल नर्वस सिस्टम से संबंधित समस्या में भी हींग खाना खतरनाक हो सकता है तो दोस्तों इन सभी बातों को ज़रूर ध्यान में रखें और स्वस्त रहें अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक, कॉमेंट और शेर जरूर करें